C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कारिक्रम इंसुलिन की कहानी जिन्दगी बचाने वाला द्रफ एपिसोड एक हार्मोन X की खोज शुरू होती है सन 1918 की शरद रितु सितंबर 28 प्रथम विश्व युद्ध का आखरी वर्ष संयोक्त सेना के, ब्रिटेन, अमेरिका और कैनेडा के जर्मनी पर प्रहार जारी दिन्दगी अपनी चिकित्सा सनातक के डिगरी को हासिल कर एक 25 वर्षिय नौजवान लेटिनेंट कैनेडा सेना की मेडिकल कोर में दाखिल हुआ था फ्रांस के युद्ध स्थल पर कार्य परायन डॉक्टर को हाल ही में पदोन्नती के साथ कैप्टन बनाया गया था वो बुरी तरह जखमी हो गया था और उसे बॉक्स्टन के विशेश अस्पताल में लाया गया था हाथ उपर उठाओ थोड़ा और थोड़ा और बास बास मुझे खेद है केप्टन लगता है कि हाथ काटना पड़े है नहीं चॉक्टव नहीं केप्टन बिलकुल नहीं मुझे इस बात का ऐसास है कि तुम अभी ज़वान हो और तुम्हारे आगे सारी जिंदगी पड़ी है लेकिन नई नई डॉक्टर ठीक है हम तुम्हें तुम्हारी इच्छा पर छोड़ दीते हैं मैं दुआ करूँगा कि इश्वर तुम्हें शक्ती प्रदान करें शुक्रिया डॉक्टर शुक्रिया मरीज के जीवन का जोखिम लेते हुए उनकी बाह को बचाने की खातर डॉक्टर पालमर ने उनके हाथ को नहीं काटा वो बहादूर जखमी थे डॉक्टर फ्रेडरिक ग्रांट बेंटिंग एक साल बात उन्हें वीरता के लिए मिलिटरी क्रोस के पदक से सम्मानित किया गया सन 1919 में जब विश्व युद्ध समाप्थ हुआ तो वो कनाडा लोट आए और थोड़े समय के लिए उन्होंने उन्टारियो प्रांत के लंडन शहर में डाक्टरी की डाक्टरी का काम निभाने के साथ-साथ पश्चिमी औंटारियो विश्व विध्याले के हड़ी चिकित्सा विभाग में अल्पकालिक प्रशिक्षक की रूप में भी काम किया एक दुपहे डॉक्टर फ्रेडरिक बेंटिंग विश्वविद्याले के चिकिटसय विज्ञान के पुस्तकाले में सरजरी, गाइनुकॉलोजी और अप्स्टेट्रिक्स नामक पत्रिका पढ़ रहे थे इस नवंबर अंक के पहले लेख का लंबा शीर्शक था The relation of the eyelids of Langerhans to diabetes with special reference to causes of pancreatic lithiasis बारह पन्नों की इस report को Dr. Moses Barron ने लिखा था इस लेख के सार की तीन मुख्य पंक्तियों को Benton ने अपनी pocket notebook में लिख कर रख लिया Legate the pancreatic ducts of dogs Keep dogs alive till acony degenate Remove the residue and then isolate internal secretion ये साधारन सी पंक्तियां थी पर इन में चिकित्सा विज्ञान के इतिहास को रचने के बीच थे Dr. Banting प्रोफेसर F.R. Miller के दफ्तर गए Professor Miller सनायो क्रिया तंत्र के वीशी शग और शरीर क्रिया शास्त्र विभाग के प्रमुक थे Dr. Banting ने उन्हें बताया Professor Miller ये देखिए इस लेख में ये दावा किया गया है कि जब पैंक्रियेटिक नली को सरजरी से बांध कर बंद कर दिया जाता है तो अगनाशय की वो कोशिकाएं जहां एंजाइम ट्रिपसिन बनते हैं वो कोशिकाएं नस्ट हो जाती है पर आइलेंड ओफ लेंगर हिंस की कोशिकाएं बची रह जाती है वाकई ये एक बहुत सरल विचार है और ये तर्क संगत भी लगता है डॉक्टर बेंटिंग मेरे अध्ययन और शोद का क्षेत्र सनायू तंत्र की कारे प्रणाली है आपने जो शोद समस्या सुझाई है वो वास्ताव में एंडो क्रिनॉलजी का विशे है लेकिन इसके लिए विश्विद्याले की छोटी सी प्रियोक्षाला ठीक नहीं रहेगी आपको ज्यादा बेहतर सुविधाओं और उपकरणों की जरूरत होगी तो प्रफेसर मिलर इसके लिए मुझे क्या करना होगा डॉक्टर बेंटेंग आपको टोरंटो विश्विद्याले जाना चाहिए वहाँ शरीर क्रिया प्रणाली के प्रोफेसर है जॉन जेम्स रिकर्ड मेकलियोट जो कैनेडा के सबसे प्रतेष्ठित चिकित्सा विज्ञानी है स्कॉट्लेंड से आए ये मेहनती इंसान चिकित्सा विज्ञान विभाग के एसोसियेट डीन भी है इन्हें कार्बो हाइड्रेट मेटबालिजम में विशेश महारत हासिल है इनकी प्रयोकशाला आपके लिए सही जगा रहेगी ठीक है ठीक है प्रफेसर मिलर मैं वही जाओँगा उनके पास बहुत बहुत शुक्रिया आपको अगले सब्ताह नवंबर आठ सन 1921 की सुभा डॉक्टर बेंटिंग प्रफेसर जॉन माकलियोट से उनकी दफ्तर में मिले प्रफेसर हाँ क्या मैं अंदर आ सकता हूँ हाँ क्रिपया यहां बैठिए जी धन्यवाद शुरिमान मुझे प्रफेसर मिलर ने आपके पास बहजा है किसलिए जी ये मेरे पास मदुमे रोक के इलाज के लिए एक शोत का प्रस्ताव है मेरी सोच का आधार है कि बिल्कुल ठीक हाँ आपने पर ये सब आप करेंगे कैसे सर पाचल प्रणाली में अगनाशे क्या क्या और कैसे कैसे अपना कारी करता है इसका पता लगा कर हाँ जी हाँ ये मेरा अपना भी विशेश शोध क्षित्र है अच्छा सर मैं सोचता हूँ कि अगनाशे में कुछ ऐसे रस का रिसाव होता है जो रक्त में शक्कर की मातरा को नियंतरत करता है पर आप आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि कोई रिसाव इसके लिए जरूरी है ये बिल्कुल स्पष्ट है और कम से कम मैं ये कोशिश करके साबित करना चाहता हूँ और इसके लिए मैं आपके सहयो की अपेक्षा रखता हूँ क्या आपके पास पहले प्रयोग और शोध करने का कोई अनुभाव है डॉक्टर बेंटिंग क्या आपको रक्त में शक्कर की मातरा मापना आता है जी नहीं मैं रसाइन शास्त्री नहीं हूँ डॉक्टर बेंटिंग मैं आपकी मदद करूँगा आपका शोध में कोई प्रशिक्षिन नहीं है, इसलिए अन्वेशन की प्रयोजना तियार करने में मैं आपकी सहायता करूँगा। आप चुकि रसायन शास्त्र के जानकार नहीं हैं, मैं आपके साथ काम करने के लिए एक रसायन शास्त्र प्रशिक्षित सहायक भी दूँगा जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्र बिंटिंग लेकिन क्या आप जानते हैं कि जो तरीका आप सुझा रहे हैं योरोप के अग्रणी नामी गिरामी शोद करता पहले ही उसकी कोशिश करके देख चुके हैं और उनमें से कोई भी अभी तक सफल नहीं हुआ उनके अलावा आप क्या अलक करना चाहते हैं मुझे उनके प्रियासों और प्रणामों के बारे में पता नहीं है फिर भी मैं खुद एक बार अपने तरीके से करके आजमाना चाहता हूँ सर डॉक्र बिंटिंग कम सिकम आपको तरक संगत तो बनना ही पड़ेगा विभागा अध्यक्ष होने के नाते मैं आपको अपनी मर्जी के प्रियोग अपनी ही प्रियोग शाला में करने की इजाज़त भला कैसे दे सकता हूँ आपसे बहतर और काबिल लोग ऐसे प्रियोग करने के लिए मौजूद है आपकी थियोरी मुझे लगता है बिकार है सर एक बार के लिए आप मान लिजे कि डाइबेटीस के विरुद काम करने वाला कोई आंत्रिक रसायन है कोई अंजाना एक्स हार्मोन है मैं उसे धागे से बंधे हुए अगनाशय से अर्क बना कर निकाल लेता हूँ और एक डाइबेटीस रोग से पीडित कुट्टे में इंजट कर देता हूँ और कुट्टे के रक्त में शक्कर की मातरा घट जाती है क्या ये सबूत काफी नहीं मैं तो सिर्फ आप से इस शोत को करने की अनुमती माग रहा हूँ डॉक्टर बेंटिंग मेरी सला है कि आप अगली घर्मियों के मौसम तक इंतिजार करें और उसके बाद एक या दो महिने के लिए आप टॉरंट तो आसके हैं शुक्रिया धन्यवाद सर जैसा कि डॉक्टर बेंटिंग ने सोचा था पहली मुलाकात अच्छी नहीं रही ऐसा अक्सर होता ही है डॉक्टर बेंटिंग सहज नहीं थे क्योंकि प्रोफेसर मैकलियोट की बुद्धी और तेज दर्रार स्वभाव का प्रभाव ही कुछ ऐसा था परंतु जीवन डॉक्टरी पेशे के नजरिये से आगे बढ़ता नजर आ रहा था उनकी चिकित्सा का काम धीरे धीरे तरक्की कर रहा था वो जिद्धी और सपने देखने वाले इंसान थे वो एक शोध प्रयोग पर सब कुछ दाओं पर लगाने को तैयार थे बसंत रिदु तक वो कुछ महीनों के लिए डॉक्टरी छोड़कर लंडन से बाहर निकलने का मन बना चुके थे इसलिए सन 1921 के मार्च महीने में डॉक्टर बेंटिंग ने टुरॉन्टो में प्रफेसर मैकलियोट से पुनह संपर्क स्थापित किया इस बीच विश्व विद्याले के कुछ प्रभावी और नामी गिरामी लोगों ने शर्मी ले पर इरादों के पक्के शोड़करता के बारे में प्रोफेसर मैकलियोट से उनके हक में सिफारिशें की थी जिससे प्रोफेसर मैकलियोट के विचार टॉक्टर बेंटिंग के बारे में अब बदल चुके थे उस रात उन्होंने एक लिखिद प्रस्ताव तयार किया अगली सुभा वो प्रोफेसर मैकलियोट से फिर मिले प्रफेसर मेकलियोट अगर शोद के लिए मुझे सभी सुविधाओं को देने का आपका वादा बरकरार है तो मैं आशा करता हूँ कि अपने शोद प्रजेक्ट पर गर्मियां शुरू होते ही मैं अपना काम शुरू करता हूँ अपने शोद को पूरा करने के लिए आप पूरी तरह से समर्पित हैं तो मैं आपके लिए प्रयोग करने के सुविधाएं और जानवरों का इंतिसाम करता हूँ मैं चार्ल्स हरबर्ट बेस्ट से आपके साथ काम करने का नुरोद करूँगा तो वो शरीर क्रिया विज्ञान में सनातक है अभी वो किशोर उम्र में ही है पर इस काम के लिए वो बहतरीन है जे, सर आपका यह साथ मैं कभी नहीं पहलूँगा बिस्ट में रसायन विशलेशन का जुनून है और आप एक अच्छे सर्जन है आप दोनों मिलकर कुत्तों पर बहो भी प्रयोग कर सकते है और प्रयोखशाला के बाके सुविधा है अभी के लिए आप एक छोटी प्रयोखशाला से काम चला सकते है जहां जहां ऑपरेशन के बाद जानवरों को पिंजरे में रखने की विवस्ता हो और उसके साथ ही जुड़ा हुआ ऑपरेशन करने के लिए एक अलग विशेश कमरा भी हो जिसे आप ऑपरेशन थेटर कह सकते है बहुत बहुत शुक्रिया सर्थ थेंक यू सर ये साधारन सी घटना बाद में एक महान खोज में तबदील हुई 1920 के दशक में डाइबिटीज यानि मधू में एक खतरनाक रोग था जिसमें मौत शर्थिया ही होती थी डॉक्टर भी उतना ही इस रोग से डरते थे जितना कि इस रोग के मरीज डॉक्टरों को सिर्फ इतना ही पता था कि बचने का एक ही तरीखा है कि मरीज को एक साधारन पर संतुलित आहार पर रखा जाए ऐसे भोजन पर जिसमें शक्कर की मात्रा कम से कम हो इन सब उपजारों से मरीज कुछ ही बरस तक जीतों जरूर लेते थे पर वो बचते नहीं थे कई बार तो खुराक इतनी घटा दी जाती थी कि मरीज भूग से ही मर जाता था लंडन को अलविदा कहकर डॉक्टर बेंटिंग अपनी कार में दो सूटकेस डाल कर टॉरॉंटो के लिए रवाना हो गये उनके मित्र फेडिक हिव्वैल और उनकी पत्नी ने अपने घर में रहने के लिए उन्हें जगह दे दी दूसरी मन्जिल पर दस कुत्ते और एक टेबल पर बनी एक छोटी रसायन प्रयोग शाला उनके आगमन पर तयार थी सन 1921 को 17 मई के दिन मैकलियोड ने सरजरी का पहला प्रयोग बेंटिंग और बेस्ट के जिग्यासु दल को खुद करके दिखाया प्रिफेसर मैकलियोड ने पहले कुत्ते की सरजरी के बाद किसी दूसरी सरजरी में हिस्सा नहीं लिया जून 14 सन 1921 को वो तीन महिने के लिए लंबी छुट्टी पर स्कॉट्लन चले गए और तब बेंटिंग और बेस्ट की जोड़ी कमर कसकर दिन रात एक करते हुए गर्मियों के मौसम में प्रयोग शाला की छोटी सी कोट्री में पसीने से तरबतर अपने प्रयोगों में जुट गई चल्स हमारे पास दस कुट्टे हैं और हमें इन में से पांच को डाइबिटिस से ग्रसित रोगी बनाना है क्या हाँ हमें बहुत ही एहतियाद परतनी पड़ेगी अब डॉक्टर बेंटिंग तुम्हारा मतलब है कि इन पांच कुट्टों में एंटी डाइबिटिक गुण उत्पन होंगे बिल्कुल तुम बिल्कुल ठीक समझ रहे हो चाल्स अचा चाल्स ये क्या यंद्र है ये क्यलोरी मीटर है रक्त में शक्कर की मात्रा मापने के लिए अचा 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 चाल्स इस शोद परियोजना में शामिल होने की तुम्हारी कोई खास वज़ा डॉक्टर बेंटिंग बश्पन में मेरी एक नन्नी सी दोस्त थी मेरा मतलब मेरी बश्पन की साथी डाइबिटीस की वज़ा से बहुत ही छोटी उम्र में उसकी मृत्य हो गए थी हम उसके लिए कुछ भी नहीं कर सके हो सकता है कि हमारे काम से कोई रहा निकले और जो तुम कर रहे हो उससे एक दिन लाखों लोगों की जान बचाना मुम्किन हो सके बिल्कुल बिल्कुल होगा तुम्हें पता है कि इस काम का तुम्हें कोई मेहनताना नहीं मिलेगा हाँ डॉक्टर प्रोफेसर मेकलियोट ने मुझे पहले ही बता दिया था मेकलियोट ने पहले अपनी प्रयोक्षाला के लिए आठ सब्ताह का ही वादा किया था और उनका समय समाप्थ हो चुका था दस में से साथ कुटे वो पहले ही खो चुके थे वो भी बिलकुल तूट चुके थे इसलिए बेंटिंग ने और कुटे खरीदने के लिए अपनी कार बेच दी अब बैस्ट शेहर के गलियों में क्या दिन क्या रात कुटों की तलाश में निकल जाते थे उनके मालिकों से मोलभाव करते, उन्हें खरीद कर प्रयोग शाला में ले आते थे लेबरिटरी में स्यकडों कुटों पर उन्होंने प्रयोग किये हर कुटे को एक नंबर दिया जाता था कभी ये नंबर पिंजरे का नंबर होता था तो कभी ऑप्रिशन की तारीख के मताबिक उन्हें नंबर दे दिया जाता था जाधा तर ऑप्रिशन के बाद कुट्टे अपनी सामान ये स्वास्ते की हालत में वापस आ जाते थे पर उनकी अगनाशे से पाचन रस बनना लगभग बंद हो जाता था और अगनाशे अवेव की बाहरी को शिकाएं या तो सिकुड जाती थी या फिर बिल्कुल ही खत्म हो जाती थी एक दिन डॉक्टर बेंटिंग, चार्ल्स और डॉक्टर मैकलियॉड प्रयोक्षाला में थे ये तो मैंने कर दिया चार्ल्स इस सुकड़े हुए अगनाशे को काट कर निकालो और फिर इसके छोटे छोटे टुकडे कर उनको नमक और पानी के घोल में डाल दो जी डॉक्टर और हाँ परक नली के चारु तरफ बर्फ के टुकडे रख दो ताकि घोल सुरक्षित रहे ठीक है डॉक्टर पेंटिंग और हाँ जब अगनाशे तंतु बर्फ की ठंड से जमने लगे तो चान कर उससे तरल को सफाई के साथ अलग कर लो समझ गए जी ये ये मैंने चान लिया और इसको अलग कर लिया वाह ये रहस मही तरल कई बार निठारने के बाद बना है अरे वाह चाल्स ये तो तुमने बहुत अच्छा गाम किया एक काम करते है चाल्स क्योंना हम इस अज्ञात हार्मोन का नाम I- amidstat अलगे आई लेटन रखे तो काम आप लोगें का यहां पर मेखलोट सार आये ना आये ये से इस अज्ञात हार्मोन का नाम I- amidstat लेटन रखे प्रयोग के दूसरी कुत्तों के समूह का सारा का सारा ही अगनाशे बाहर निकाल दिया गया बिना अगनाशे के ये कुत्ते डाबटीज के मरीज बन जाते थे और लगभग एक सबताह में ही उनकी मृत्ति हो जाती थी इसके साथ ही उन कुत्तों का जिनके अगनाशे के नली को बांथ दिया गया था दोबारा ऑपरेशन किया जाता था डाबिटीज रोग से ग्रस्थ दो कुत्तों में से एक का इलाज अरकसी किया गया और दूसरा कुत्ता बिना इंजेक्शन के रखा गया डॉक्टर बेंटिंग, हाँ? वो कुत्ता जिसे हमने इंजेक्शन नहीं दिया था, वो मर गया लेकिन चार्स फिर भी वो चार दिन तक जिन्दा रहा अचा, उस पीले रंग के कूली कुत्ते का क्या हुआ? तुम्हारा मतलब कुत्ता नंबर बानवे? हाँ, हाँ, वही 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 नन्ना सा प्यारा सा कुत्ता मैंने आठ्स इसी एक्स्टरक्ट इंजेक्शन उसे लगा दिया है मैं कैलोरी मीटर से उसके रक्त में शक्कर की मातरा लगातार माप रहा हूँ चार्स, आधी रात को रक्त में शक्कर की क्या मातरा थी? अब बारा बजे के करीब ये तैतालिस थी तैतालिस चल्स, हर घंटे रक्त में शक्कर की मात्रा का रिकॉर्ड अपनी नोड़ बुक में लिखते रहो ठीक है डॉक्टर बेंटिंग डॉक्टर बेंटिंग, इस कुट्टे की हालत में सुधार होता नजर आ रहा है ये देखे, रात की दो बजे अब ये 33 संग पर है तीन बजे 29 अंग पर और चार बजे 21 अंग पर और पांच बजे ये 15 अंग पर है यानि, यानि छे घंटे में ये 43 अंग से गिरकर मात्र 15 अंग पर आ गया इसका मतलब ये हुआ कि उसके रक्त में शक्कर की मात्रा घट गई है हाँ, डॉक्टर बेंटिंग, वहाँ कई ये दो कमाल हो गया अरे वहाँ, चार्स, वहाँ कमाल कर दिया सच में, अब ये कुत्ता पूरी तरह स्वस्त है और रोग के लक्षनों से मुक्त है ओ चार्स, हमने कर दिखाया लेकिन डॉक्टर बेंटिंग, हमें अपना प्रयोग कई बार दोराना पड़ेगा हमें वो चीज मिल गई है जिसकी डाइबिटीस के रोगी बड़सों से प्रार्थना कर रहे थे हाँ, हाँ, चार्स देखो, देखो, ये कुट्धा भी कितना खुश है ना और खुशी में अपनी पूश हिला रहा है सच्मु चार्स हमने कर दिखाया हाँ, डॉक्टर सच्मे, आखिरकार हमने कर लिए कर दिखाया अपने मकसद में काम्याब हुए हाँ, डॉक्टर दोनों शोतकरताओं को लगा कि वे मधुमेह के इलाज के करीब पहुच चुके हैं ये कुट्धा जो उनका दोस्त बन चुका था बानबे इंजेक्शनों की वजह से भला चंगा हो रहा था पर उनके पास जरूरत के मताबिक अर्क द्रव्य नहीं था आखिर कुट्धा बीमार पड़ गया उसके रक्त में शक्कर की मात्रा बढ़ने लगी और वो पेशाब भी बार बार करने लगा और वो कमजोर से कमजोर होता गया इसके बावजूद वो रोग के साथ और इंजेक्शनों की मदद से पूरे बीस दिन तक जिन्दा रहा डाबिटी से प्यूडित कुट्टे की मौत पर बेंटिंग के आसो निकल पड़े पर इस प्रयोग से इन दोनों शोध करताओं को उम्मीद की किरण भी नजर आई इन्सुलिन की कहानी एपिसोड एक अभी आपने सुना ये कारेक्रम विशे सन्योजन शोध एवं आलेक डॉक्टर जीतेंदर सिंग कलाकार अश्विनी वालिया, राजश्री त्रिवेदी, राजेश आहुजा, सुनील लोहिया, रजत सेन गुप्ता, प्रवीन शर्मा और परवेश गौहर ध्वन्यंकन बटिलैंग लिंग्डो और अमिता भट्टी, निर्मान सहयोग विमलेश चौधरी ध्वनी संपादन निर्देशन एवं निर्मान अजीत होरो तथा रस्तुती CIET NCERD झाल निर्मान सहयो विमलेश थैंग्डो और अमिता रस्तुती CIET NICE